हम लोग को ऐसे बैट पैक करके जाता हो देख आप लोग ये ज़रूर पूछोगी तो देखो हम लोग जा रहे है अकोला और जाते है इस्टेशन पर दिखती है हमें खूब सुरत सी वंदे भारत एक्स्प्रेस और साथी में ये भी पता चलता है कि हमारी ट्रेन लगबग 9 से 10 घंटे डिले है यानि रिस्केडूल की गई है और ये देखो रात के 12 बच कर 27 मिनट होगे है अभी तक ट्रेन नहीं आई थी और जब धाई 3 बज़े आई तो नजारा कुछ इस प्रकर था तो फाइनली कल्यान से ट्रेन चुटी 9 से 10 घंटे की जर्ने करके हम उतर गए आकोला स्टेशन यहाँ आने का रिजन है अपने भाई का साकर पुड़ा यानि एंगेजमेंट अटेंट करने यहाँ पर पहुचते ही मने एक बड़ी कॉमन चीज नोटिस करी रस्ते पर ऐसे गमचा पहने हुए लोग क्योंकि भाई साब यहाँ पर धूप बहुत तेज होती है 40, 45 या फिर कभी कभी 48 डिग्री सेल्चेस भी होती है और यह देखो गाउ का नजारा एंगेजमेंट थी शाम के टाइम की तो थोड़ा सा किया टाइम पास फिर हो गए एंगेजमेंट के लिए तयार कैसे लग रहा हुँ मैं तयार होकर हम पहुज गए एंगेजमेंट हॉल जहां पर यह देखो तयारी हो चुकी थी और फाइनली हमने भाई की एंगेजमेंट आडेन कर ली और खाना वाना खा लिया और सबने मिलकर काईदे से डांस भी किया अपना तो एक ही फिवरेट टेप है तो नेक्स दे हम निकल पड़े आकोला घूमने